हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का नालंदा इंस्टीट्यूट फॉर एक्सीलेंस में। आज हम डिस्कस करेंगे IPL T twenty और WOMEN T20 का कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगे। इस सीजन का जो IPL था वो दुबई में कंडक्ट कराया गया था। फाइनल में जो दो टीमें आपस में भिड़ी थी वो थी मुंबई इंडियंस और दिल्ली कैपिटल, और ये मैच दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम में किया गया था। दिल्ली कैपिटल के कप्तान थे श्रेयस अय्यर, वहीं मुंबई इंडियंस के कप्तान थे रोहित शर्मा। दिल्ली कैपिटल ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवर में 7 विकेट खोकर 156 रन बनाए। दिल्ली कैपिटल की तरफ से सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज बने कप्तान श्रेयस अय्यर। इन्होंने 50 गेंद पर पैंसठ रन बनाए और मुंबई इंडियंस को जीत के लिए एक रन का टारगेट दिया था, जिसे मुंबई इंडियंस ने 18.4 ओवर में ही अचीव कर लिया था। इस तरह मुंबई इंडियंस IPL हिस्ट्री में यह खिताब पांचवी बार अपने नाम कर लिया। फाइनल मैच में जो मैन ऑफ द मैच मिला था वो ट्रेंट बोल्ट को मिला था। ट्रेंट बोल्ट ने 30 रन देकर 3 विकेट लिए थे। इस टूर्नामेंट के जो ऑरेंज कैप के विजेता हुए वो हुए K S Rahul. K S Rahul Kings Eleven के कप्तान थे। इन्होंने इस टूर्नामेंट में टोटल 670 रन बनाए। वहीं पर्पल कैप के विजेता दिल्ली कैपिटल के बॉलर कगिसो रबाडा बने। इन्होंने टोटल 30 विकेट चटकाए। IPL 2020 सीजन के पुरस्कार जो विजेता हुए उसका लिस्ट भी मैंने यहाँ दे दिया है। रोहित शर्मा को IPL 2020 के फाइनल में game changer of the match चुना गया। ट्रेंट बोल्ट को जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है प्लेयर ऑफ द मैच से नवाजा गया था। वहीं किंग्स इलेवन पंजाब के कप्तान के एल राहुल को ऑरेंज कैप से नवाजा गया था। Game changer of the season भी जो है वो के एल राहुल को दिया गया। दिल्ली कैपिटल के कगिसो रबाडा ने पर्पल कैप जीता। सीजन के उभरते खिलाड़ी के रूप में देवदत्त पडिक्कल को नवाजा गया और ये देवदत्त पडिक्कल जो है आरसीबी की तरफ से खेल रहे थे। राजस्थान रॉयल्स के तेज गेंदबाज जोफ्रा आर्चर को मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर अवार्ड से नवाजा गया। तो चलिए अब हम देख लेते हैं women T twenty challenge. Women T twenty challenge जो है वो शारजहां क्रिकेट स्टेडियम में हुआ था। फाइनल में जो दो टीमें भिड़ी थी वो थी ट्रेल ब्लेजर्स और सुपरनोवा की टीमें। ट्रेल ब्लेजर्स के कप्तान थे स्मृति मंधाना, वहीं सुपरनोवा के कप्तान थे हरमनप्रीत कौर। ट्रेल ब्लेजर ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 8 विकेट खोकर 20 ओवर में 118 रन बनाए और जीत के लिए सुपरनोवा को 119 रन का टारगेट दिया था, जिसे सुपरनोवा ने अचीव नहीं कर पाया और सुपरनोवा मात्र 102 रन ही बना पाई। और इस तरह ट्रेल ब्लेजर ने यह खिताब अपने नाम कर लिया। आपको जो याद रखना है WOMEN T20 चैंपियंस के तरफ से, वो ये आपको एक ही क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाएगा कि WOMEN T20 चैंपियनशिप का जो खिताब है वो उसका जो विजेता हुआ वो कौन हुए, तो उसका नाम है trail blazer. So thank you. अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।